रेडी? शुरू करें? एक मिनट विनीत जी, जब क्लियरेंस दें तब करेंगे शुरू। जी नमस्कार साथियों, आज विश्व स्वास्थ्य दिवस भी है और हेल्थ फॉर ऑल आज का उद्देश्य है। आज विश्व स्वास्थ्य दिवस का जो थीम है वो है हेल्थ फॉर ऑल। जब भारत जोड़ो यात्रा राजस्थान से गुजर रही थी तो हमारे Parsadi Lal Meena जी जो मंत्री हैं, स्वास्थ्य मंत्री हैं राजस्थान सरकार में, इन्हीं के इलाके में राहुल जी ने गहलोत साहब से पूछा, चिरंजीवी योजना के विषय में एक बात हो रही थी कि इसका अगला कदम क्या होगा। तो मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि राइट टू हेल्थ इसका अगला चरण होगा। पूरे विश्व में दो ढाई साल सबके कैसे गुजरे ये मुझे आपको बताने की आवश्यकता नहीं है। हर परिवार ने कुछ न कुछ खोया, किसी का व्यापार, किसी के परिवार के सदस्यों की क्षति हुई। हर सरकार ने, हर व्यक्ति ने, हर परिवार ने, हर समाज ने कोई न कोई सीख ली उस अवधि से। राजस्थान सरकार ने बड़े गर्व के साथ हम आपको बता रहे हैं, जो सीख ली वो ये थी कि खर्च कहां करना है, बजट कैसे बनाना है, क्या प्राथमिकताएं होनी चाहिए राज्य की, किस तरह की सेवाएं स्वास्थ्य के क्षेत्र में देनी चाहिए लोगों को। यहीं कुछ मीटर दूर आप जाएंगे तो केंद्र सरकार की क्या प्राथमिकता थी वो आपको दिख जाएगा। हजारों करोड़ करोड़ का एक आलीशान कोठी बन रही है जिसमें नरेंद्र मोदी जी रहेंगे, पार्लियामेंट बन रहा है, एक वैनिटी प्रोजेक्ट आपने देखा। हर सरकार की अलग अलग प्राथमिकताएं हैं। कुछ सरकारों ने, जैसा मैंने आपको कहा, सही पाठ सीखे उन ढाई सालों में। वो ढाई साल बड़े दर्दनाक दर्दनाक थे, पीड़ादायक थे। राजस्थान की जनता एक उत्सव का माहौल है जब से ये चिरंजीवी योजना वहां आई है। इस योजना के बारे में विस्तृत जानकारी हमारे मंत्री श्री Parsadi Lal Meena जी बताएंगे आपको। लेकिन जो भारत जोड़ो यात्रा के दौरान राहुल जी से अलग अलग लोग मिल रहे थे राजस्थान में, खासतौर पे सबने चिरंजीवी योजना के विषय में एक अच्छा फीडबैक भी दिया था। उससे मालूम पड़ता है कि जो सरकार कदम उठा रही थी वो सर वो कदम जो है लोगों को बहुत पसंद भी आए, लोगों को की जिंदगी को एक तरह से छुआ उन कदमों ने।
मैं मेरे वरिष्ठ सहयोगी Parsadi Lal Meena जी से आग्रह करूंगा कि इस योजना के विषय में आपसे कुछ बात करें और कैसे चुपचाप से एक राजस्थान मॉडल स्वास्थ्य के क्षेत्र में पूरे विश्व में प्रचलित हो रहा है। यहां तक कि केस स्टडीज लिखी जा रही हैं अलग अलग यूनिवर्सिटीज में, विदेशों में यूनिवर्सिटीज में केस स्टडीज लिखी जा रही हैं कि ये जो चिरंजीवी स्वास्थ्य योजना है ये कैसे कॉन्सेप्चुअलाइज हुई, इसका क्या प्रभाव पड़ रहा है। ये एक शोध का विषय बन चुका है पूरे विश्व में। इसलिए हम गर्व के साथ आज राजस्थान मॉडल आपके सामने पेश करते हैं। Parsadi Lal Meena जी।
नमस्कार। अभी माननीय खेड़ा साहब ने जो बताया राजस्थान मॉडल के बारे में, जब अशोक गहलोत जी पहली बार मुख्यमंत्री बने, उन्होंने गरीबों की पीड़ा को समझा, जो बी पी एल फैमिली थी उसके लिए दवाइयाँ शुरू की और एक बहुत बड़ा मैसेज उस समय गया। दूसरी बार सी एम बने, उन्होंने सबके लिए निःशुल्क दवाइयों की योजना शुरू की, निःशुल्क जांच की योजना शुरू की, जिससे बहुत बड़ा व्यापक असर पूरे प्रदेश की जनता को नया जीवन मिला। तीसरी बार वो मुख्यमंत्री बने तो उन्होंने निःशुल्क जांच, निःशुल्क दवाइयाँ उन्होंने शुरू की। दो अक्टूबर दो हज़ार ग्यारह से जो दवाइयाँ निःशुल्क शुरू की पूरे प्रदेश में सबके लिए, ओ पी डी I P D सब में निःशुल्क दवाइयाँ। तो लोगों ने आश्चर्य किया। हमारे बी जे पी के साथियों ने कहा कि ये पैसा कहाँ से आएगा? तो हमारे मुख्यमंत्री महोदय ने कहा, पैसा जब मैं जादू करूँ तो पैसे की मेरे पास क्या कमी है, पर प्रदेश के लोगों को मैं निःशुल्क दवाइयाँ, निःशुल्क इलाज दूंगा। जब तीसरी बार वो सी एम बने तो उन्होंने पूरी जांच, पूरी दवाइयाँ और एक निरोगी राजस्थान का एक संकल्प उन्होंने लिया कि राजस्थान अब निरोगी रहे, चाहे मुझे कितना ही बजट इसमें खर्च क्यों नहीं करना पड़े। और उन्होंने शुरुआत की चिरंजीवी मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना की, जिसका पूरा एक लाख पिचहत्तर हजार करोड़ लोगों के परिवारों का पूरा प्रीमियम का पैसा भी राज्य सरकार अपने खजाने से जमा कराती है। ऐसा कोई प्रदेश नहीं जो प्रीमियम का पैसा भी खजाने से जमा कराए, उनको दस लाख का बीमा भी, निःशुल्क इलाज भी दे। ये राजस्थान का एक मॉडल स्टेट मुख्यमंत्री जी ने बनाने का काम किया। और उसके बाद तुरंत कोविड आ गया। और कोविड में तो पूरे देश में जिस तरह हाहाकार मचा, पर राजस्थान में कोविड में एक भी पैसा किसी पेशेंट का खर्च नहीं हुआ, चाहे दवाइयों का हो, चाहे जांच का हो, चाहे इलाज का हो, पूरा का पूरा, चाहे इंजेक्शन चालीस हजार का भी क्यों नहीं आए, चाहे बीस हजार का आए, सबको फ्री इलाज दिया। प्राइवेट हॉस्पिटल में भी रेमडेसिविर इंजेक्शन, दूसरे इंजेक्शन फ्री में दिए कि हमारे लोगों की जान बचे। उसी को देखते हुए मुख्यमंत्री जी ने दस लाख से इस साल उसको पच्चीस लाख रुपए, अभी राहुल गांधी जी जब भारत जोड़ो यात्रा में दौसा से गुजर रहे थे, वहां सिकंदरा में एक बड़ा एग्जीबिशन लगाया था राहुल जी को देखने के लिए राजस्थान के क्या क्या नवाचार चार सरकार चार साल में सरकार ने किए। उसमें चिरंजीवी योजना से लाभान्वित परिवार थे जो अत्यंत गरीब थे, बी पी एल फैमिली के थे, दो रुपए उनके पास नहीं थे।
उनको चिरंजीवी में जब उनका इलाज हुआ, जब वो राहुल जी से मिले तो राहुल जी ने सी एम गहलोत जी से कहा कि आपका नेक्स्ट स्टेप क्या होगा। तो राहुल जी को जवाब दिया अशोक जी ने कि मेरा नेक्स्ट स्टेप होगा राइट टू हेल्थ, कि प्रदेश के सारे लोगों को, हंड्रेड परसेंट लोगों को स्वास्थ्य का अधिकार मिले, उसका इलाज हो, सरकार चाहे कितना ही पैसा खर्च करे। ये राइट टू हेल्थ बिल हमने विधानसभा में पारित करा के राहुल जी से जो कही हुई बात, जो हमारे घोषणा पत्र में जो स्वास्थ्य का अधिकार दिए जाने के दो हज़ार अठारह वाले में स्वास्थ्य का अधिकार देंगे, उसका भी हमने पूरी तरह से जनता को, ये जनता के लिए कानून बनाया, जनता के द्वारा बनाया। हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर खूब है, खूब संसाधन है, सी एच सी, पी एच सी, हमारे पास सब सेंटर, डी एच, एस डी एच, और हर जिले में हम मेडिकल कॉलेज खोल रहे हैं, हर जिले में नर्सिंग कॉलेज खोल रहे हैं। हमारे लिए जितना कश्मीर, केरल में, हमारे केरल से भी ज़्यादा हमारे पास संसाधन है आज की तारीख में। तो हम राइट टू हेल्थ देकर लोगों को ये विश्वास देना चाहते हैं कि सरकार आपके साथ खड़ी है। आपकी कोई भी गंभीर बीमारी होगी, हमने तो देखा, हम तो एम एल ए रहे पहले, वो सरकारें दिन भी देखे हैं लोगों के जब दवाइयों के खरीदने के लिए पैसे नहीं थे, जांच कराने का सवाल ही नहीं था, एक्सरे कराना बहुत बड़ी बात थी, सोनोग्राफी कराना बहुत बड़ी बात थी, और एम आर आई तो किसी गरीब की होती ही नहीं थी, पैसे वालों की होती थी। आज सारी चाहे दवाई, वो चाहे आपकी सोनोग्राफी हो, एम आर आई हो, कोई भी जांच हो, बड़ी से बड़ी, कैंसर की भी जांच जो चालीस हजार की होती है वो भी हम फ्री कर रहे हैं। चाहे कैंसर के कितने इंजेक्शन लगे वो भी फ्री दे रहे हैं। पच्चीस लाख तक का इलाज इस साल हमने जो शुरू किया वो प्रदेश के हर लोगों को मिलेगा। और मुझे कहते हुए खुशी है कि बी जे पी के टाइम जब सरकार थी चार साल पहले, उनके टाइम तीन परसेंट बजट खर्च होता था, तीन परसेंट। आज हमने उसको बढ़ाकर हमने उसको बढ़ाकर सात परसेंट कर दिया, जो देश में सबसे ज्यादा पूरे बजट का हिस्सा हम सात परसेंट सबसे ज्यादा खर्च कर रहे हैं। सी एस सी पी एच सी हमारे पास खूब है, सबसे अच्छे नंबरों में है। तो हम चाहते हैं कि चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना से हर आदमी को, हर नागरिक को अधिकार मिला है, उसका इलाज सरकारी हो चाहे गैर सरकारी हो, सब अस्पतालों में उसका इलाज फ्री होगा और उसको अधिकार मिल गया। चाहे उसके पास संसाधन है या नहीं है, वो जाकर कहेगा मेरा इलाज करिए, फ्री इलाज होगा। आज जिससे चाहे किडनी ट्रांसप्लांट हो, चाहे लीवर का हो, चाहे हार्ट का हो, चाहे कोई बड़ी बीमारी हो, आज निःशुल्क इलाज हो रहा है राजस्थान में। आज लोगों को नया जीवन मिल रहा है राजस्थान में। ये हमारे मुख्यमंत्री जी का सबसे बड़ा जो आज मॉडल बना है स्टेट, वो राजस्थान है। हम चाहते हैं कि जब प्रधानमंत्री जी मानगढ़ धाम गए थे तो मुख्यमंत्री जी ने उनसे निवेदन किया था कि प्रधानमंत्री हो आप, देश के प्रधानमंत्री जी, आप इसको पूरे देश में चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा पूरे देश के लोगों के लागू करो। प्रधानमंत्री जी ने कोई जवाब नहीं दिया, पर हमने उसको दस लाख से बढ़ाकर, हमारे मुख्यमंत्री जी ने राहुल जी के कहने से दस लाख से बढ़ाकर पच्चीस लाख रुपए उसकी सीमा कर दी, जिससे कोई, चाहे वो अगर प्रदेश में उसका इलाज नहीं है, चाहे दिल्ली हो, बॉम्बे हो, कहीं भी इलाज कराएगा, उसकी परमिशन भी हम उसको देंगे, वहां भी उसका पेमेंट करेंगे, पर उसका जीवन बचे। हमारे मुख्यमंत्री जी का उद्देश्य है गरीब आदमी का जीवन इलाज के अभाव में वो जीवन उसका बचना चाहिए, चाहे उसके लिए सरकार कितना ही पैसा खर्च करे। ये हमारा संकल्प इस बिल में है और बिल से अधिकार मिल गया। अधिकार पूर्वक किसी भी अस्पताल में जाकर वो इलाज करा सकता है। पहले अधिकार नहीं था, दवाई खरीदने के पैसे नहीं थे। इस तरह का जो हम ये लाए तो ये राहुल जी की पहल पर राइट टू हेल्थ बिल हमने विधानसभा से पारित करा के गवर्नर साहब को भेज दिया। जो ही बिल वहां से साइन होकर आएगा, हम इसके रूल्स बनाकर बहुत जल्दी इसको प्रदेश की जनता को समर्पित कर देंगे। हम चाहते हैं कि जैसा राजस्थान में मिला ये अधिकार, स्वास्थ्य का अधिकार, ये पूरे देश में मिलना चाहिए। प्रधानमंत्री जी से भी हमने निवेदन किया, आपके माध्यम से फिर निवेदन कर रहे हैं, राजस्थान के आठ करोड़ लोगों को ये जनता का कानून जनता के लिए बनाया हमने, उनको समर्पित है। आज राजस्थान का कोई भी ये गरीब से गरीब आदमी ये महसूस करता है, अगर मेरे परिवार में कोई बीमारी हो गई तो मेरा इलाज सरकार कराएगी। आज उसके सरकार के ऊपर भरोसा हुआ है, मुख्यमंत्री जी पर भरोसा हुआ है, राहुल गांधी जी पर भरोसा हुआ है, जिन्होंने वहाँ सिकंदरा की मीटिंग में एग्जीक्यूशन देखने के बाद कहा था नेक्स्ट स्टेप क्या होगा। हमने राहुल जी के कहे अनुसार नेक्स्ट स्टेप भी पूरा कर दिया। प्रदेश में खुशहाली आए, प्रदेश के लोगों का इलाज हो, ये राजस्थान जैसा मॉडल मेरे ख्याल से अभी देश में कहीं भी नहीं है। इसलिए आज हम इसको और हमारा सात परसेंट जो बजट खर्च कर रहे हैं, देश में सर्वाधिक बजट खर्च करने वाला राजस्थान हमारा प्रदेश है। इसलिए आप सब लोगों से यही है कि ये पूरे देश में लागू हो, मॉडल स्टेट बने, सारा देश मॉडल बने हमारा, तो सारे लोगों को अधिकार मिले। हमारे मुख्यमंत्री जी की भी अच्छा इच्छा है, राहुल गांधी की भी इच्छा है, गरीबों का इलाज हो, गरीबों की सहायता हो, इसलिए इस बिल को लेकर हम आए। कोई विरोध नहीं, बिल का कोई विरोध नहीं है, बिल का एक भी कहीं कोई विरोध नहीं है। विरोध प्राइवेट डॉक्टर्स का है। प्राइवेट डॉक्टर्स को कह दिया जो चिरंजीवी हमारे काम कर रहे हैं, तीन साल से चिरंजीवी योजना में एक हजार हॉस्पिटल काम कर रहे हैं राजस्थान में, एक हजार, एक भी शिकायत तीन साल में नहीं आई। आज क्या हो गया? और उनकी बातें हम मान लेंगे अगर वो काम नहीं करना चाहे, जबरदस्ती नहीं है, सरकार अपने संसाधन बढ़ाएगी, पर लोगों को इलाज के लिए हम कोई प्राइवेट अस्पतालों के भी नहीं, जो डेजिग्नेटेड जो हॉस्पिटल है हमारे, जिनको हमने फ्री में लैंड दिया है, जिनको कंसेशन में जमीन दिया है, जो हमारे दूसरे अस्पताल है जो सरकार से जुड़े, उनको तो फ्री इलाज करना ही पड़ेगा। बड़े हॉस्पिटल उनको तो करना ही पड़ेगा। पचास बेड से नीचे अस्पताल वालों को तो हमने कह दिया भाई रूल से इनको बाहर कर देंगे, पर सरकारी संसाधन बहुत है हमारे देश में, सबसे सर्वश्रेष्ठ C S C P S C sub centre अगर देश में कहीं से सबसे ज्यादा है तो राजस्थान में सबसे ज्यादा C S C P S C हमने खोले। नेशनल नॉर्म से भी हम बहुत ज्यादा आगे हैं इन चीजों में। तो हम ये कहते कह सकते हैं आज कि हम संसाधन प्राइवेट हॉस्पिटल विरोध कर रहे थे, हमने कह दिया आपकी इच्छा हो तो करिए, हमारे सरकारी संसाधन करेंगे, जिनको हमने फ्री लैंड दिया वो करेंगे, बड़े हॉस्पिटल जिनको हम सरकार से जुड़े वो करेंगे। हमको कहाँ सरकार के पास संसाधन है? हर जिले में मेडिकल कॉलेज खोल रहे हैं, हर जिले में मेडिकल कॉलेज राजस्थान में, तीन जिले में भारत सरकार ने नहीं दिया, वहां भी हमारे स्टेट फंड से मेडिकल कॉलेज खोल रहे हैं, हर जिले में नर्सिंग कॉलेज खोल रहे हैं, इतने संसाधन बढ़ा रहे हैं। हमारे पास संसाधनों की कमी थोड़ी है। जो हम दूसरे प्राइवेट नहीं करे उनकी मर्जी, करे तो मर्जी, नहीं करे तो उनकी मर्जी। हम कब फोर्स करते हैं कि आप करिए।
मंत्री जी, सत्तानवे
पहले आप लोगों ने एन ओ पी एस को लेकर के केंद्र सरकार को घेरा और केंद्र सरकार बैकफुट पे आई है। रात में ही कैबिनेट हुई है और उसमें ये ओ पी एस जो है उस पे उसको बनाने के लिए ये कमेटी गठित की गई है। अब आप लोग राइट टू हेल्थ, जो कि सवाल मुख्यमंत्री ने वहाँ भी किया, तो ये राइट टू हेल्थ लेकर के आप क्या केंद्र सरकार को इसको घेरना चाहते हैं?
ये मानवता का सवाल है, केंद्र सरकार को घेरने का सवाल है, किसी पीड़ित की जान को बचाने का काम है सरकार का। सरकार जनता की है, जनता के द्वारा चुनी जाती है, जनता के लिए काम करती है। कोई केंद्र सरकार घिरे नहीं करे, पर प्रधानमंत्री जी को मुख्यमंत्री जी ने निवेदन किया है मानगढ़ धाम बांसवाड़ा में कि प्रधानमंत्री जी आप देश के प्रधानमंत्री हो, पूरे देश में लागू करो इसको। इसमें कहने में क्या है, मानवता के लिए कहने में कहाँ है, करे तो मर्जी, नहीं करे तो मर्जी। पर हमने जो कमिटमेंट किया हमारे चुनावी घोषणा पत्र में, Congress ने जो कमिटमेंट किया, जब राहुल जी उस समय ए आई सी सी के अध्यक्ष थे, उनकी चेयरमैनशिप में जो हमारा घोषणा पत्र तैयार हुआ, हमने उसका शत प्रतिशत पूरी तरह से पालन करने का पूरा हमने वायदा निभाया है। जनता के साथ जो वायदे किए उन सबको हमने पूरा किया है।
sir sir right to health में राइट टू हेल्थ में सत्तानवे से लेकर अट्ठानवे परसेंट प्राइवेट अस्पताल शामिल नहीं है। दूसरी बात, जो इलाज की बात है तो वो ऑलरेडी चिरंजीवी योजना में सरकारी अस्पताल में इलाज ऑलरेडी इमरजेंसी में या सारी जो पच्चीस लाख तक मुख्यमंत्री जी ने कर दिया था, तो इसमें अभी तक प्राइवेट अस्पतालों को आप भरोसे में नहीं ले पाए, ये क्या आप?
अभी प्रथम चरण में हमने बताया ना, सरकारी हॉस्पिटल, पचास बेड से ऊपर वाले हॉस्पिटल और हमारे डेजिग्नेटेड जो हॉस्पिटल है जिनको सरकार को फ्री लैंड दिया है या कम कॉस्ट पे लैंड दिया है, वो अस्पतालों को उनकी शर्त के अनुसार करना पड़ेगा, उनको सबको जोड़ा है। जब हम रूल्स बनाएंगे, आप देखना रूल्स ऐसे बनाएंगे जो सब प्राइवेट हॉस्पिटल को भी मंजूर होंगे, स्वतः ही चल कर आएंगे। जैसे एक हजार हॉस्पिटल आज चिरंजीवी योजना में काम कर रहे हैं, हमसे उन्होंने सरकार ने उनसे कोई अनुनय नहीं किया, स्वतः जुड़े हैं। वैसे हमारे रूल्स बनने के बाद आप देखिए सारे अस्पताल जो प्राइवेट आज विरोध कर रहे हैं, सारे के सारे अस्पताल बहुत जल्दी इस योजना से जुड़े हैं, क्योंकि डॉक्टरों के भी हित में है। डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन है, चिकित्सक का धर्म बताया है। भगवान राम को भी इमरजेंसी आई थी, आपको पता है, लक्ष्मण जी के बाण लगा था, संजीवनी नहीं आती, अगर वो सुसेन वैद्य संजीवनी का पता नहीं बताता, लक्ष्मण जी के प्राण नहीं बचते। दुश्मन का वैद्य होते हुए भी अपने चिकित्सक धर्म निभाने के बाद भी निभाते हुए उन्होंने कहा लक्ष्मण जी को संजीवनी बचा सकती है। इसलिए चिकित्सक का तो धर्म है, किसी भी पीड़ित आदमी का, एक्सीडेंट वाले का, किसी का कोई नुकसान हो जाए, उसका इलाज करना चिकित्सक का धर्म है। वो अपने धर्म की पहचान करेंगे, स्वतः जुड़ेंगे, प्रदेश के लोगों के लिए जुड़ेंगे, वो भी प्रदेश में ही है। हम रूल्स बनाएंगे, उनकी जो विरोध है उन चीज़ों का ध्यान रखेंगे, उन चीज़ों को हम करने की पूरी कोशिश करेंगे, जिससे वो भी, उनको भी, डॉक्टर का भी हित हो, जनता का भी हित हो, और सरकार जो चाहती है वो काम भी निश्चित रूप से हो।
क्या जो ये योजना है ये Congress के जो बाकी राज्य हैं, हिमाचल प्रदेश और छत्तीसगढ़, इनमें भी इसी तरह?
लागू होगी? और क्या आने वाले वक्त में जिन राज्यों में आप सरकार में आएंगे या कर्नाटक में आप चुनाव में जा रहे हैं, वहां पर क्या आपका वादा रहेगा कि ये ये योजना आप लागू करेंगे मॉडल के तौर पर?
जैसा जैसा मैंने विक्रांत जी बताया कि इसको हम नहीं, पूरा विश्व राजस्थान मॉडल बोल रहा है। तो जिसको हम राजस्थान मॉडल बोल रहे हैं, जाहिर सी बात है कि अलग अलग राज्यों में इसकी स्टडी की जा रही है। कुछ ऐसी योजनाएं हैं छत्तीसगढ़ की जो छत्तीसगढ़ को एक मॉडल स्टेट बनाती हैं, वहां की योजनाएं जाहिर है कि राजस्थान भी देख रहा है, हिमाचल भी देख रहा है। तो इस तरह से एक दूसरे की जो अच्छी योजनाएं होती हैं उसको हम बिल्कुल ग्रहण करेंगे और अपने बाकी राज्यों में भी लागू करने की कोशिश करेंगे। उन राज्यों की जो स्थानीय परिस्थितियां हैं उनको नज़र में रखते हुए उस तरीके से टेलर की जाती है योजनाएं, वो ज़रूर होंगी। लेकिन जैसा कि मंत्री जी ने बताया कि घेरने की बात नहीं है किसी सरकार को या केंद्र सरकार को, लेकिन उनसे आग्रह है कि कोविड में जिस तरह का अनुभव पूरे देश को हुआ, ऑक्सीजन के लिए लोग बड़ी परेशानी महसूस कर रहे थे, स्वास्थ्य सेवाओं पर बहुत दबाव था, कोई स्वास्थ्य सेवाएं नहीं मिल रही थी, आई सी you beds नहीं मिल रहे थे, लोगों के पास पैसे सीमित थे, दवाइयां, इंजेक्शंस, तो उन सब से जो शिक्षा राजस्थान ने लेकर एक बहुत ही सकारात्मक कदम उठाया है, वो केंद्र सरकार को भी अपनी प्राथमिकताएं मुझे लगता है बदलनी चाहिए।
मंत्री जी, अभी आपने बोला कि गरीबों के लिए सब सुविधाएं, बट ग्राउंड रिपोर्ट से पता चलता है कि जो डिस्ट्रिक्ट और दूसरे लेवल के गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पे बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, एम आर आई मशीन्स नहीं है। इवन एस एम एस में भी बताते हैं कि खुद की उनकी एम आर आई मशीन्स नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट पे लिया जाता है। तो जब इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है तो गरीब एक जो गांव का है वो आ, कैसे उस गवर्नमेंट में आएगा जिसमें बिल्कुल टॉयलेट की भी फैसिलिटी नहीं है। डॉक्टर्स ने बताया कि गांव लेवल पे, रूरल लेवल पे तो बेसिक जो डॉक्टर्स के लिए भी बेसिक अमेनिटीज होनी चाहिए वो भी नहीं।
आपको किसी ने फीडबैक गलत दिया है। सी एच सी पी एच सी आप देखेंगे, डिस्ट्रिक्ट लेवल के हॉस्पिटल देखेंगे, इस कार्यकाल में मुख्यमंत्री जी के कार्यकाल में सब ऐसा कोई जिला नहीं जिसमें दो से तीन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल नहीं हो। उप जिला चिकित्सालय खूब खोले, सी एच सी पी एच सी को नई बिल्डिंगें बनाई है। तो निश्चित रूप से एम आर आई मशीनें हम चाहेंगे सब डिस्ट्रिक्ट लेवल पर बहुत जल्दी हम लगाएंगे। वैसे हमने कॉन्ट्रैक्ट बेस पर सारे जो C S C, P S C, D H, S D H के इंचार्ज है, हमने उनको पंद्रह पंद्रह लाख रुपए एडवांस दिए हैं कि आप जो जरूरी जांच हो आप प्राइवेट से कॉन्ट्रैक्ट करके कराएं, किसी का भी पैसा जांच में नहीं लगे। दवाई में जो दवाई अगर हॉस्पिटल में नहीं मिलती है तो वहाँ के इंचार्ज की ड्यूटी है, उसको खरीद के देंगे। एक भी जांच चालीस हजार की जांच भी आज कॉन्ट्रैक्ट बेस पे हमने एम ओ यू कर रखे, सारी जांच फ्री करा रहे हैं। कोई कहने वाला नहीं मेरी जांच में पैसा लगा हो। सरकारी हॉस्पिटल में एक भी जांच ऐसी नहीं जो फ्री नहीं हो रही हो। ये हमारी ड्यूटी है, हमें अभी जब तक संसाधन नहीं है हम प्राइवेट से कॉन्ट्रैक्ट करके उनके कॉन्ट्रैक्ट लेवल पर कर रहे हैं।
तो बढ़ाने का, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाने का प्लान है?
बढ़ाने का सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में बहुत जल्दी C T scan, M R I, sonography, x-ray, digital, ये सारी बहुत जल्दी हम सारे हॉस्पिटल में सी एच सी लेवल तक हम इन चीज़ों का संसाधन बनाएंगे। जब कानून बनाया है तो उसको लागू करने की जिम्मेदारी भी सरकार की होती है। कहीं भी पूरे हमने पंद्रह पंद्रह लाख रुपए सबको एडवांस दिए हैं, जो ही आपके पैसे समाप्त हो आप रीएम्बर्स कर ले, पैसे फिर वापस देंगे। सरकार की ओर से संसाधनों की या पैसे की कोई अभाव नहीं है। उसके बाद न तो कोई दवाई कम पड़ेगी ना कोई। आज अठारह सौ दवाइयाँ फ्री हमारे, हमने चार सौ से योजना शुरू की थी, आज अठारह सौ तरह की दवाइयाँ फ्री है, सारी जांच फ्री है, कोई कहने वाला नहीं। सरकारी ओर से सारी दवाइयाँ फ्री, सारी जांच फ्री, ये सरकार की ड्यूटी है देखने का, हमारे हॉस्पिटल के इंचार्ज की ड्यूटी है। सबको पैसा दे रखा है, पैसे की कोई कमी नहीं। तो हम ये संतुष्ट है इस चीज़ से कि राइट टू हेल्थ बिल हमारा जब लागू होगा तो निश्चित रूप से लोगों को एक अधिकार मिल जाएगा। गरीब से गरीब आदमी भी जाकर सरकारी में कहो, चाहे हमारे डेजिग्नेटेड हॉस्पिटल में कहो, उसको ये होगा कि इसका इलाज करना ही करना है, पैसा सरकार देगी, पैसा एक लगेगा नहीं उसका। ये राजस्थान मॉडल अभी शुरुआत की है, शुरुआत में थोड़ी कमियां भी रह जाएगी तो सरकार निश्चित रूप से उसको दूर करेगी।
Another question, one more, that regarding this health bill with the doctors. The doctors feel that they were really insulted for that matter because you did not, why did you take so much time to talk to them? I mean, इतना वक्त क्यों लगा कि
नहीं, डॉक्टर्स की मांग ये थी बिल वापस ले, तो सरकार ने कह दिया बिल हम किसी कीमत पर वापस नहीं लेंगे। आपकी कोई बात है वो हम बिल में ना तो संशोधन करेंगे ना उसको वापस लेंगे। अगर कोई बात है तो आपकी रूल्स में डाल देंगे, वो बाद में रूल्स में तैयार हो गए तो हमको कहाँ आपत्ति है। अगर कोई हॉस्पिटल पचास बेड, वो कहते हैं पचास बेड के नीचे से सारे हॉस्पिटल को इसमें शामिल नहीं करे तो नहीं करेंगे, हमको कहाँ दिक्कत। सरकार के संसाधन खूब है। प्राइवेट हॉस्पिटल जो आएगा मर्जी से, आज एक हजार हॉस्पिटल हमारे चिरंजीवी योजना में काम कर रहे हैं तीन साल से, उनको कोई आपत्ति नहीं हुई, कोई शिकायत नहीं, उनका ऑनलाइन पेमेंट हो रहा है, चौदह दिन में पेमेंट कर रहे हैं। अगर अस्पताल जुड़ेंगे, हमारे रूल्स बनेंगे, उनके मुताबिक बनेंगे तो अपना आप सौ मोटो जुड़ेंगे, काम करें। हम तो ये कहते हैं प्राइवेट हो सरकारी हो, हमारे लोगों हमारे लोगों का इलाज होना चाहिए। हमारा उद्देश्य है जब हमारे रूल्स बनेंगे उनके मुताबिक होंगे तो निश्चित रूप से सब प्राइवेट हॉस्पिटल पहले भी जुड़े हुए हैं, आगे भी जुड़ेंगे।
लेकिन आपको नहीं लगता है जो पचास बेड वाला ये जो फार्मूला है, इसमें अगर कोई हॉस्पिटल पहले चला रहा था पचपन पचास के ऊपर, वो अचानक उनचास पे आता है, इसको चेक बैलेंस कैसे करेंगे?
पचास से नीचे वाले ये कहते हैं कि हम इससे जुड़ नहीं पाएंगे। हम कब कहते हैं कि आप जुड़िए, आपको सूट करे तो जुड़ना, जब रूल्स बने तब, नहीं तो हम कोई वो थोड़ी हमारे संसाधन सरकार करेगी।
बना के छूट मिल जाएगी ना उनको, तो फिर आप चेक बैलेंस कैसे करेंगे?
हाँ, मिल जाएगी छूट उनको।
जो हॉस्पिटल पहले पचपन बेड का चला रहे थे, लेकिन इससे
पचास की घेराव में पचास से नीचे वाले नहीं जोड़ेंगे।
बता देते हैं तब कैसे
पचास से नीचे वालों की डिमांड थी, इसमें एजिटेशन किया उसमें कि हमको इस चिरंजीवी इसमें शामिल नहीं करें, हम मना कर दिया नहीं करेंगे।
तो सब बाहर हो जाएंगे।
वहाँ Congress की सरकार है, आपने बिल बनाया।
इसी महीने इसी महीने अप्रूवल आ जाए गवर्नर साहब के, और अगले महीने रूल्स बना देंगे, लागू कर देंगे।
पहले इस पे हो जाए क्योंकि स्वास्थ्य बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है। और कोई सवाल इस मुद्दे पर?
आजादी का सवाल।
Thank you हो गया मान।
Because this is election year, there are, uh, because this is election year, that is why all these roles by the Gehlot government.
sir खाली पद कब तक भर जाएंगे?
Election की बात अलग है, ये एक मानवता का काम है, जो मानवता का काम किया है। हमारे इलेक्शन का मैनिफेस्टो में था, उसको पूरा किया है। मैनिफेस्टो के निन्यानवे जो वायदे थे हमने कंप्लीट किए हैं, कोई ऐसा वायदा नहीं मैनिफेस्टो में किया हो और हमने नहीं किया हो। गहलोत सरकार ने सारे मैनिफेस्टो को कंप्लीट किया है।
एक एक सवाल है, एक सवाल है, मान लीजिए कोई टूरिस्ट राजस्थान के किसी जगह में एक्सीडेंट करता है और उस उसको इलाज की जरूरत है, टूरिस्ट है वो अदर स्टेट का है, तो क्या उसे ये फैसिलिटी मिलेगी या नहीं मिलेगी?
चिरंजीवी स्वास्थ्य योजना तो बहुत पहले आ गई।
उसको मिलेगी। टूरिस्ट अगर एक्सीडेंट राजस्थान में होता है उसको एक्सीडेंट का इलाज भी करेंगे और उस इलाज का पैसा सरकार वहन करेगी।
परसादी लाल जी, आपने भी कहा कि मानवता सब कुछ केंद्र सरकार को भी कह रहे हैं, आप आग्रह कर रहे हैं, लेकिन राजस्थान में पचास हजार चार सौ उनचास पद डॉक्टर, ए एन एम, nurses के खाली पड़े, उनको कब तक भरेंगे?
ये गलत खबर है, किसी ने गलत खबर चलाई है आपको। अभी दो हज़ार डॉक्टर भर्ती करें, हमारी एक भी C S C P S C नहीं है जहाँ डॉक्टर नहीं हो, सारे hundred percent C S C P S C में डॉक्टर हमारे हंड्रेड परसेंट। अभी सब सेंटर हमने एक हज़ार खोले हैं, सब जगह हमें यूटीबी भर्ती कर रहे हैं। अभी दो हज़ार डॉक्टर, एक भी C S C P S C Rajasthan में ऐसी नहीं बता सकते वहाँ पर डॉक्टर नहीं हो, एक भी। मैं एक ही कह रहा हूँ।
और साथ ही ये चुनौती भी है, ये तो मंत्री जी नहीं बोलना चाहते होंगे, पड़ोस का राज्य है गुजरात, ये चुनौती देते हैं हम, क्योंकि मैं वहां का थोड़ा स्टडी मैंने भी किया है इस पे। कितने ऐसे पीएचसीज हैं जिसमें डॉक्टर नहीं है, ये खुद बता दें, नहीं तो हम एक दिन प्रेस वार्ता करके उसका भी पोल खोलते हैं। इसलिए ये लोग जो गुजरात मॉडल गुजरात मॉडल लेकर घूमते हैं ना, इन्हें एक दिन उनकी पोल खोलनी हमें आवश्यक है। हम लोग चुपचाप अपना काम कर रहे हैं और पड़ोस के राज्य में क्या हो रहा है वो देखिए, वहां के लोग इलाज कराने अब राजस्थान आ रहे हैं। और ये मंत्री जी के पास उदाहरण है, क्योंकि ये गहलोत साहब ने खुद एक दिन उदाहरण बता रहे थे जब गुजरात में आए थे प्रचार में, तब कैसे राजस्थान में इलाज करने अब गुजरात के लोग आ रहे हैं। ये स्थिति है राजस्थान मॉडल की, और ये फर्क है राजस्थान मॉडल और गुजरात मॉडल का।
पवन जी, आप एक I T ministry की तरफ से एक सर्कुलर आने वाला है जिसमें कहा जा रहा है कि पी I B की जो फैक्ट चेक टीम है या पी I B है वो बताएगी फेक न्यूज कौन सी है, कौन सी नहीं है, कौन सी मिसलीडिंग है, तो खुद ही वो चेक करेंगे अगर आप सरकार के खिलाफ की न्यूज। एडिटर गिल्ड ने इसका विरोध किया है।
बिल्कुल, मेरा कातिल ही मेरा मुंसिफ है, क्या मेरे हक में फैसला देगा।
एडिटर गिल्ड।
अब आप लोग भी तैयार हो जाओ, हवाई जहाज से किसी भी दिन उतार दिए जाओगे।
Sir, can you please repeat it in English? Because uh, The powers have also been given to take down such kind of news from the social media platforms as well.
How can I be the judge, jury and the executioner? This is the principle being followed by this government, by the Narendra Modi government. They are afraid of voices of dissent. They are afraid of questions. They are afraid of anybody who can corner them with their questions, with their facts. So this is, the new rules are on uh, online platforms where P I B will decide what is fake and what is not fake. I am sure uh, you people and all of us put together will show the kind of resilience that we have in our democracy and ensure that this does not become a rule. This does not uh, get applied on all of us. Thank you.
Pawan ji, एक सवाल, ये सरकार तमाम जगहों पर ये कहती है कि विदेश में हिंदुस्तानियों का सम्मान बढ़ा है, उनकी धमक बढ़ी है, और उनके ही मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर चिट्ठी लिखते हैं और कह रहे हैं कि लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में हिंदुस्तान के छात्रों के साथ गलत व्यवहार हो रहा है, उनको चुनाव लड़ने से रोक दिया गया।
उस चिट्ठी की कॉपी उन्होंने प्रधानमंत्री को भेजी, जयशंकर जी को भेजी या नहीं भेजी, जरा वो चेक कर लीजिए। उम्मीद है भेजी होगी, नहीं होगी तो हम भेज देते हैं उनको, फिर बोलें कि जरा भाई ये क्या हो रहा है। ये चिट्ठी लिखकर उसको सार्वजनिक करना बड़ा अपमान कर रहे हैं साहब देश का ये तो।
एक चिट्ठी जेल में बंद दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने भी लिखा है, उसको सार्वजनिक किया है। राय से क्या आप लोग भी सहमत हैं कि देश का प्रधानमंत्री पढ़ा लिखा होना चाहिए, और इसको एक कैंपेन की तरह उन्होंने लिया है और कई सारी बातें उन्होंने हैंड रिटन
नहीं, हम लोग इस बात में और इस डिबेट में Congress Party अपने आप को दूर रखती है। हमारे मुद्दे बड़े स्पष्ट हैं, उन मुद्दों पर हमें जवाब इस सरकार से चाहिए। हमारी मांग है जे पी सी की मांग। हम अदानी मुद्दे पर से ध्यान हटाने की किसी भी कोशिश का हिस्सा नहीं रहेंगे।
Sir, uh, Sir Siddaramaiah has uh, tweeted today and uh, he has claimed that uh, a conspiracy is being hatched by the B J P to let uh, Amul, which is a Gujarat-based company, to enter into Karnataka, and he has also asked the central government to intervene into this matter.
We, I will uh, go through the details of this. Uh, if he has tweeted this, I'm sure he has valid reasons to, and there, there is a conspiracy in, uh, at work. You've seen how industries were pushed out of a particular state, pushed into a particular state just before elections. We've seen how this government is actively destroying the federal structure of this country. And any such attempt will be fought with.
Since there are elections now in Karnataka, uh, despite the fact that B J P had banned P F I, they are still operating as S D P I. But what Mister Pralhad Joshi Actually said was that Congress is giving some backdoor support to S D P I and such parties.
It's their government. They should act. Who's stopping them? Why do they not act in time and then use all these arguments, uh, you know, silly arguments to make a narrative which is a fake narrative? Thank you.